नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश आप सभी का एक बार फिर अपने YouTube channel पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूं सिंगल फेज़ हाफ एचपी की जो मोटर है उसके Winding data किस तरह से निकालते हैं। तो आज का जो वीडियो है ये बहुत ही खास होने वाला है। तो सबसे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि आपको जो नए वीडियो हैं, आने वाले जो वीडियो हैं उनका नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलता रहे, कोई भी वीडियो आपका मिस ना हो। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये जो वीडियो है। आज हम सिंगल फेज़ की जो पंप की जो मोटर है, वाटर पंप मोटर है, उसके Winding data निकालने वाले हैं, जिसकी क्या है कोर लेंथ जो है वो पाँच सेंटीमीटर है और कोर का डायमीटर जो है वो थ्री पॉइंट एट सेंटीमीटर है। और आपको यदि आप अपनी भाषा में कहें तो लेंथ जो है कोर की वो दो इंच की है और डायमीटर जो है वो डेढ़ इंच का है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, Winding data निकालने से पहले हमें number of turns per phase जो है वो कैलकुलेट करना है। तो उसके लिए हम जानते हैं कि एन जो है वो E phase divided by four point four four into F into phi, phi यहाँ पर आपका फ्लक्स है और इंटू के डब्ल्यू, जहाँ के डब्ल्यू जो है वो आपका Window Space Factor है, ठीक है। और इसमें आपको फ्रिक्वेंसी 50 हर्ट्ज, क्योंकि नॉर्मली जो सप्लाई फ्रिक्वेंसी है ये हमें पता रहती है। अब देखिए यहाँ के डब्ल्यू जो है Window Space Factor वो थ्री फेज़ के केस में हम नॉर्मली 0.954 जो है वो लेते हैं और सिंगल फेज़ के केस में हम 0.75 से लेकर 0.85 के बीच में ले सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ फ्लक्स जो है वो किस तरह से कैलकुलेट होगा। तो देखिए फ्लक्स फाई जो होता है वो होता है बी इंटू ए, जहाँ बी आपकी फ्लक्स डेंसिटी है और ए आपका कोर का जो है एरिया है, ठीक है। अब देखिए एरिया यदि आप निकालना चाहते हैं तो यदि आपका स्टेटर जो है वो कुछ इस तरह से है, जिसमें ये जो है स्लॉट आपके यहाँ पर रहेंगे, ठीक है, और ये आपकी लेंथ रहेगी और ये जो है इसको आप सरकमफेरेंस या परिधि जो बोलते हैं वो रहेगी। और परिधि हम जानते हैं टू पाई आर होती है और टू और आर क्योंकि रेडियस है ना आर, तो टू are मिलकर क्या बन जाएंगे, डायमीटर बन जाएंगे, तो पाई इंटू डी आप लिख सकते हैं। और देखिए ये जो लेंथ है ये क्या है, एल, तो ये आपका टोटल जो है वो एरिया रहेगा रहेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप इस फॉर्मूले में डी डायमीटर की वैल्यू पुट करेंगे और एल जो है वो लेंथ है उसकी वैल्यू पुट करेंगे। अब देखिए बी एवरेज जो होता है वो क्या होता है, वेबर पर मीटर स्क्वायर होता है, ठीक है। ये जो है आपकी वेबर पर मीटर स्क्वायर में है और ये और ये जो है आपकी सेंटीमीटर में है, ठीक है। तो आपको इसको मीटर में कन्वर्ट करना होगा, इसलिए मैंने क्या किया है, टेन की पावर माइनस फोर से मल्टीप्लाई किया है, क्योंकि टेन की पावर माइनस टू से आप इसको मल्टीप्लाई करोगे और टेन की पावर माइनस टू से इसको मल्टीप्लाई करोगे तो टोटल आप टेन की पावर माइनस फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, इसलिए मैंने यहाँ पर मल्टीप्लाई किया है। और डिवाइडेड में नंबर ऑफ पोल है तो उसको मैंने टू से डिवाइड कर दिया। तो इस तरह से आपको फ्लक्स की जो वैल्यू है वो zero point zero zero one one nine मिलेगी, ठीक है। चलिए अगला हम कैलकुलेट करते हैं। अब देखिए इस फ्लक्स की जो वैल्यू है वो हम इस फॉर्मूले में पुट करेंगे तो आपको पर फेज नंबर ऑफ टर्न्स जो हैं वो मिलने वाले हैं। तो देखिए इसको कंप्लीट यदि आप करेंगे तो ये आपको मिलेंगे one thousand forty two point six five turns, ठीक है। ये आपके पर फेज टर्न्स जो हैं वो निकल कर आए हैं। तो अब यदि अपने नंबर ऑफ कंडक्टर की बात करें पर स्लॉट, क्योंकि यहाँ आपके स्लॉट जो हैं वो चौबीस हैं, ट्वेंटी फोर हैं, तो total conductor divided by per slot, तो ये आपके आ जाएंगे Conductors Per Slot. अब बात आती है टोटल कंडक्टर की, तो क्योंकि यहाँ Single Phase है तो देखिए यदि आपके स्लॉट कोर जो है कुछ इस तरह से हैं, ये यदि आपके कोर हैं तो Winding तो आप इसके अंदर स्लॉट में इस तरह से पुट करेंगे, ठीक है। तो एक जो टर्न है, एक जो घेरा है, इसमें आपके कंडक्टर कितने यूज़ होंगे, क्योंकि एक्टिव पार्ट आपका जो होता है ना कंडक्टर का वो ये होता है और ये केवल इसको और इसको जोड़ता है। तो एक टर्न में आपके कंडक्टर कितने हैं, टू कंडक्टर हैं, इसलिए नंबर ऑफ टर्न्स को यदि आप मल्टीप्लाई कर देंगे टू से तो ये आपका क्या निकल कर आ जाएगा, कंडक्टर आ जाएगा, टोटल कंडक्टर। और डिवाइडेड बाई स्लॉट यदि आप करेंगे तो ये आपको, क्योंकि नंबर ऑफ टर्न्स अभी आपने निकाला ये, और इसको चौबीस से डिवाइड करेंगे तो ये आपको मिलेंगे eighty six point eight nine conductor. Number of turns आपने निकाल लिए और नंबर ऑफ कंडक्टर आपने कैलकुलेट कर लिया। तो इसको यदि आप राउंड में बोलें तो जेड जो है आपके नाइन्टी जो कंडक्टर हैं वो पर स्लॉट यूज़ होंगे। अब देखिए ये क्या है, मिनिमम कंडक्टर हैं एक स्लॉट में। मैक्सिमम यदि आप रखना चाहें तो मैक्सिमम में आप, क्योंकि ये स्टार्टिंग Winding है, हम जानते हैं कि रनिंग Winding में नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा होते हैं और स्टार्टिंग Winding में नंबर ऑफ टर्न्स कम होते हैं, यही होता है ये। और यहाँ आपका कैपेसिटर कनेक्ट रहता है जिसे कंडेंसर बोलते हैं, और ये आपका रोटर है।
अब देखिए ये आपकी रनिंग Winding है, ये आपकी स्टार्टिंग Winding है। स्टार्टिंग Winding में टर्न्स कम है, इसका मतलब इसको तो आप 90 पर रखो, और रनिंग Winding के टर्न्स जो हैं वो आप क्या रखेंगे, 110 टर्न्स रखेंगे। ठीक है, 110 कंडक्टर पर स्लॉट रखेंगे, इसका मतलब 110 टर्न हो गए। ठीक है, तो स्टार्टिंग और रनिंग Winding का रेशियो जो है वो कुछ इस तरह से रहेगा। तो आने वाले वीडियो में हम इसके जो वायर की जो साइज़ है S W G standard wire gauge जो है वो कैलकुलेट करेंगे। आज के लिए दोस्तों इतना ही, और इसमें भी यदि आपके कुछ डाउट हो तो वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कभी भी पूछ सकते हैं, हम उसको मिलकर सॉल्व करेंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।